अभी तक हम इन प्रकार के सरल एक चर वाले रैखिक समीकरणों को हल करना सीख चुके हैं। दोस्तों, अब इस सत्र में हम कुछ जटिल एक चर वाले रैखिक समीकरणों को हल करना सीखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। सीमा को यह समीकरण दिया गया है और उससे पूछा गया है कि क्या यह समीकरण एक चर वाले रैखिक समीकरण है? अब जैसे कि आप देख सकते हैं, इस पूरे समीकरण में सिर्फ एक ही चर है और वो है x। तो हम कह सकते हैं कि यह समीकरण निश्चित रूप से एक चर वाला समीकरण है। पर चर x समीकरण के बाएं पक्ष के अंश और हर दोनों में मौजूद है। तो क्या यह एक रैखिक समीकरण है? आपको क्या लगता है? चलिए ये ढूंढने में सीमा की मदद करते हैं। फिलहाल यह समीकरण एक रैखिक समीकरण जैसा नहीं दिख रहा है क्योंकि चर x हर में मौजूद है। पर क्या हम किसी तरह इस समीकरण को एक रैखिक समीकरण में बदल सकते हैं? इसके लिए हमें यहां हर से x को हटाना पड़ेगा। यह कैसे करेंगे हम? हमें बाएं और दाएं पक्ष को 2x घटा चार से गुणा करना पड़ेगा। इस प्रकार ये दो पद आपस में कट जाएंगे। तो अब हमारा समीकरण ऐसा दिखेगा। अब समीकरण को दोनों पक्षों को पांच से गुणा करने के बाद हमें यह समीकरण मिलेगा। ध्यान दें कि हम अपने पिछले सत्रों में इस तरह के समीकरण कई बार देख चुके हैं। यह एक चर वाला रैखिक समीकरण है। अब इन चरणों को ध्यान से देखिए। क्या आपको लगता है कि हम इस समीकरण तक एक ही चरण में पहुंच सकते हैं? चलिए देखते हैं कि क्या यह किया जा सकता है। चलिए इस समीकरण के दोनों पक्षों के हर में जो व्यंजक है उन्हें उनके सामने वाले पक्ष में भेज देते हैं। जब हम यह करते हैं तब वे अंशों में पहले से मौजूद व्यंजकों से गुणा हो जाते हैं। तो दाएं पक्ष के हर से पांच बाएं पक्ष के अंश में जाता है और बाएं पक्ष के हर से दो एक्स घटा चार दाएं पक्ष के अंश में जाता है। हम देख सकते हैं कि हमें केवल एक चरण में वही समीकरण हासिल हुआ। हमने यहां देखा कि हर के व्यंजक सामने के पक्ष में जाकर गुणा हो जाते हैं। इस विधि को वज्र गुणन कहा जाता है। अब हम देख सकते हैं कि यह एक चर वाला रैखिक समीकरण है।
जब हम समीकरण के दोनों पक्षों में मौजूद कोष्ठकों को खोलते हैं, तब हमें यह समीकरण मिलता है। अब पिछले सत्रों में हम देख चुके हैं कि इस प्रकार के समीकरणों को कैसे हल करते हैं। हम चर वाले पदों को एक पक्ष में और अचर वाले पदों को दूसरे पक्ष में ले जाते हैं और तब हमें यह समीकरण मिलता है। अब हमें बस दोनों पक्षों का तीन से विभाजन करना है और तब हमें x का मूल्य छियालीस बटा तीन के बराबर मिला। तो इस सत्र में हमने देखा कि वज्र गुणन कैसे एक चर वाले कुछ जटिल रैखिक समीकरणों को हल करने में मदद करता है। अगले सत्र में हम इस अवधारणा को बेहतर समझने के लिए कुछ रोचक उदाहरण देखेंगे।